हेलो दोस्तों, आप सभी दोस्तों का आपके अपने यूट्यूब चैनल COMPETITION ZONE में स्वागत है। अभी तक जिन दोस्तों ने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करें, यह वीडियो लाइक करें तथा यह वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए आज हम लोग पढ़ते हैं संविधान से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण 20 क्वेश्चन होंगे। जो ये सीरीज अपनी चल रही है, पहले चार वीडियो आ चुके हैं, ये सीरीज का पांचवा वीडियो है। जिन दोस्तों ने अभी तक वो चार वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट में वो चार वीडियो ज़रूर देखें। यह सीरीज आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप लोग पूरे वीडियो ज़रूर देखें। तो आइए हम लोग देरी न करते हुए अपने सेशन को आगे बढ़ाते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। ठीक है, देखो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसकी संसूची पर भारतीय संविधान के मूल कर्तव्य शामिल किया गया है? ऑप्शन ए बलवंत राय मेहता समिति, ऑप्शन बी अयंगर समिति, ऑप्शन सी स्वर्ण समिति स्वर्ण सिंह समिति, ऑप्शन डी ठक्कर समिति। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी स्वर्ण सिंह समिति। तो हम लोग देखो इसको क्वेश्चन तो पढ़ेंगे पढ़ेंगे, लेकिन साथ साथ में हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन भी पढ़ेंगे। एक क्वेश्चन तो होगा, लेकिन एक क्वेश्चन के साथ साथ इसमें एक्सप्लेनेशन अगर जोड़ देंगे तो कई क्वेश्चन एक क्वेश्चन से हम लोग तैयार कर लेंगे। तो हम लोग देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। देखो बयालीसवें संविधान संशोधन, ठीक है, बयालीसवें संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा भाग चवालीस ए के तहत अनुच्छेद इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया। तो कब किया गया था? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर भाग चार ए के तहत, ठीक है, कौन से अनुच्छेद में? इक्यावन ए के तहत मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। इसी में देखो ऑप्शन अपना ए ऑप्शन था, उसको देख लेते हैं। ए ऑप्शन में क्या था? तो बलवंत राय, ठीक है, बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा क्या किया था? तो ग्राम पंचायतों का गठन किया गया था, ठीक है। तो हमको एक क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन मिल गए? दो क्वेश्चन। वैसे इससे तो कई क्वेश्चन मिल गए हैं। अब हम लोग देखते हैं अगले क्वेश्चन की को। अगला क्वेश्चन कह रहा है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 50, ऑप्शन बी इक्यावन ए, ऑप्शन सी अनुच्छेद बावन, ऑप्शन डी अनुच्छेद तिरपन। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी अनुच्छेद पचास इक्यावन का ए, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है, भारत के संविधान के कौन से भाग में मौलिक कर्तव्य उल्लेखित हैं?
ऑप्शन ए भाग तीन, ऑप्शन बी भाग चार, ऑप्शन सी भाग चार ए, ऑप्शन डी भाग भाग छः। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी भाग चार ए। अब देखो इसमें हम लोग देख लेते हैं भाग तीन में क्या कहा गया है। भाग तीन में कहा गया है मौलिक अधिकार। क्या कहते हैं भाग तीन में? मौलिक अधिकार, ठीक, मौलिक अधिकार। और भाग चार में कहा गया है, भाग चार में कहा गया है राज्य के नीति निदेशक तत्व। क्या गया है? राज्य के नीति निदेशक तत्व, ठीक है, निदेशक तत्व। तो ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया होगा। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, थोड़ा सा इसमें देखो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? Option A नौ, ऑप्शन बी ग्यारह, ऑप्शन सी बारह, ऑप्शन डी बीस। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। तो वर्तमान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो वर्तमान में ग्यारह है, ठीक है। इसका हम लोग कुछ एक्सप्लेनेशन भी देख लेंगे आगे। कह रहा देखो वर्तमान में मूल कर्तव्य कितने हैं? तो वर्तमान में मूल कर्तव्य ग्यारह है। लेकिन जब हमारा संविधान बना तब हमारे मौलिक कर्तव्य नहीं थे। बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में दस मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। कितने जोड़े गए थे? दस। कौन से संविधान संशोधन? बयालीसवें संविधान संशोधन। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में। लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन, छियासीवें संविधान संशोधन सन दो हज़ार दो में एक मौलिक कर्तव्य और जोड़ दिया गया। कितने तो टोटल कितने हो गया? ग्यारह। अगर पूछ ले वर्तमान में कितने हैं मौलिक कर्तव्य तो ग्यारह। अगर शुरू में पूछे मौलिक कर्तव्य कितने थे तो दस। मौलिक कर्तव्य सबसे पहले कब जोड़े गए थे? तो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। अब लोग हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत में राष्ट्रपति का चुनाव का प्रकार है, प्रकार हित है। तो आप अब इसका आप लोगों को जवाब बताना है। तो कह रहा है प्रत्यक्ष रूप से, बी ऑप्शन राज्यसभा के सदस्यों द्वारा, सी ऑप्शन लोकसभा के सदस्यों द्वारा, या डी ऑप्शन अप्रत्यक्ष मतदान से। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी अप्रत्यक्ष मतदान से। देखो प्रत्यक्ष रूप से कहाँ का चुनाव होता है? प्रत्यक्ष रूप से ना अमेरिका के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है, प्रत्यक्ष रूप से अमेरिका के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। लेकिन भारत का क्या होता है? अप्रत्यक्ष मतदान से भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। हम लोग इसका कुछ एक्सप्लेनेशन देखते हैं। देखो, जो राष्ट्रपति की नियुक्ति होती है, ठीक है, अनुच्छेद चौवन के तहत होती है। अगर पूछ ले राष्ट्रपति की नियुक्ति किसके, किस अनुच्छेद के तहत होती है, तो राष्ट्रपति की नियुक्ति अनुच्छेद चौवन के तहत होती है। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा, ठीक है, एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली के द्वारा, सी ऑप्शन अनुपातिक मत प्रणाली के द्वारा, डी ऑप्शन खुला बैलेट प्रणाली के द्वारा, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली के द्वारा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option B. अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो इसका थोड़े से इस क्वेश्चन को आप लोग बहुत सावधानी से समझिएगा। कह रहा है राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य होते हैं, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है संसद के दोनों सदस्यों के निर्वाचित सदस्य, ठीक है, ऑप्शन ए। बी कह रहा है राज्य विधान मंडलों के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा, ठीक है, सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य द्वारा। ऑप्शन डी दिल्ली और पांडिचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य द्वारा। अब देखो इसमें चार ऑप्शन है, इसको आप लोगों को बताना है। कह रहा है option A, option A first second and third option, मतलब संसद के द्वारा, सदनों के निर्वाचित सदस्य द्वारा। बी ऑप्शन राज्य विधानमंडलों के दोनों सदस्यों के निर्वाचित सदस्य द्वारा। और सी ऑप्शन कह रहा है सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य द्वारा। तो पहला ऑप्शन है क्या, या ऑप्शन एक और तीन सही है। ऑप्शन सी कह रहा है एक दो और चार सही है। ऑप्शन डी कह रहा है एक तीन और चार सही है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी, एक तीन और चार। तो अब हम लोग देख लेते हैं दो ऑप्शन, इसका ऑप्शन बी क्यों नहीं सही है, ठीक है। देखो इसको हम लोग आगे देखते हैं। देख क्या कह रहा है, राज्य के विधान परिषद के सदस्य इसमें भाग नहीं लेते, ठीक। राज्य के विधानमंडल के सदस्य तो भाग लेते हैं, लेकिन जो विधान परिषद के सदस्य होते हैं वो इसमें भाग नहीं लेते हैं, इसलिए ऑप्शन बी अपना गलत हो जाता है। अब देखो इसमें नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, जो दिल्ली थे, दिल्ली के सदस्य भी इसमें मतदान कर सकते हैं और पांडिचेरी के पहले ये दिल्ली पांडिचेरी के सदस्य पहले भाग नहीं लेते थे, परंतु सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में इनको भी शामिल कर लिया गया है, इनको भी मतलब मत का अधिकार दे दिया गया। किसमें? राष्ट्रपति के चुनाव में। कौन कौन करेंगे?
दिल्ली और पांडिचेरी भी अब चुनाव में अपना वोट कर सकते हैं। तो पहले इन लोगों को यह अधिकार नहीं प्राप्त था। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, भारत के राष्ट्रपति के उम्मीदवार के प्रस्ताव का अनुसमर्थन किया जाना चाहिए। कम से कम कितने लोगों को अनुसमर्थन होना चाहिए, इस क्वेश्चन का ये मोटिव है। पहला ऑप्शन कह रहा है दस निर्वाचकों के द्वारा, ऑप्शन बी बीस निर्वाचकों के द्वारा, ऑप्शन सी पचास निर्वाचकों के द्वारा, ऑप्शन डी पंद्रह निर्वाचकों के द्वारा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी पचास निर्वाचकों के द्वारा। अब इसमें भारत के राष्ट्रपति का चुनाव ऐसे नहीं है कि कोई भी लोग चला जाए, आम आदमी चला जाए वो चुनाव लड़ सकता है। हाँ, आम आदमी चुनाव लड़ सकता है, लेकिन उसके समर्थन में जो निर्वाचित सदस्य होंगे कम से कम पचास अनुसमर्थन के साथ साथ पचास लोग उसके साथ प्रस्तावक के साथ प्रस्तावक के रूप में भी होना चाहिए, तभी आप राष्ट्रपति के चुनाव के लिए आप आवेदन कर सकते हैं, अन्यथा आप उसके हकदार नहीं हैं। ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? इनमें से चार ऑप्शन में आपको बताना है कौन सा नहीं है। कह रहा है आयु पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, ऑप्शन बी पढ़ा लिखा होना चाहिए, ऑप्शन सी संसद चुने जाने की योग्यता रखा रखता हो, ठीक है, ऑप्शन डी देश का नागरिक हो। देखो राष्ट्रपति के चुनाव के लिए क्या क्या होना चाहिए, पैंतीस वर्ष की आयु भी होनी चाहिए कम से कम, ठीक है, संसद है संसद चुने जाने की योग्यता रखता है, संसद में चुने जाने की योग्यता रखता हो, ठीक है, वह देश का नागरिक हो। लेकिन जो अपना संविधान है उसमें अनुच्छेद अट्ठावन अनुच्छेद अट्ठावन फर्स्ट के तहत राष्ट्रपति को उसमें दिया गया है अट्ठावन फर्स्ट के तहत राष्ट्रपति के निर्वाचन होने के लिए योग्यताओं का उल्लेख नहीं किया, जिसमें उसमें ये साफ साफ लिखा है कि उसको पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं है, पढ़ा हो या ना पढ़ा हो तब भी वो भारत का राष्ट्रपति बन सकता हो, लेकिन वो सिर्फ ये तीन शर्तें रखता हो। हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद बावन, अनुच्छेद ऑप्शन बी अनुच्छेद चौवन, ऑप्शन सी अनुच्छेद पचपन, ऑप्शन डी अनुच्छेद सत्तावन। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी अनुच्छेद सत्तावन। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी अनुच्छेद सत्तावन। हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करके देते हैं? तो किसको देते हैं? इसका सही जवाब आप लोगों को भी बताना है। Option A Lok Sabha speaker, option B उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी संसद या ऑप्शन डी प्रधानमंत्री को। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति को। किसको देंगे अपना त्यागपत्र? तो ये देंगे अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को, ठीक है, राष्ट्रपति। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है भारत के राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है, ठीक है, किसके द्वारा भारत के राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है? तो भारत के प्रधानमंत्री द्वारा, ऑप्शन बी लोकसभा के द्वारा, ऑप्शन सी भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा, ऑप्शन डी संसद द्वारा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी संसद के द्वारा। संसद द्वारा कैसे हटाया जा सकता है? तो इसको हटाया जा सकता है महाभियोग प्रक्रिया द्वारा, संसद द्वारा महाभियोग की प्रक्रिया लगाकर राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कौन से अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद तिरपन, ऑप्शन बी अनुच्छेद इकसठ, ऑप्शन सी अनुच्छेद चौहत्तर, ऑप्शन डी अनुच्छेद ग्यारह। तो देखो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी अनुच्छेद इकसठ के तहत। देखो अनुच्छेद इकसठ के तहत, ठीक है, अनुच्छेद इकसठ के तहत इनको हटाया तो जा सकता है, लेकिन जो इनका जो प्रस्ताव है वह कहाँ पर लाया जा सकता है? सदन के जो सदन होते हैं दोनों सदनों में लाया जा सकता है, ठीक है। इनको हटाने की जो प्रक्रिया है किसी राज्यसभा लोकसभा दोनों में ये प्रस्ताव लाया जा सकता है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, राष्ट्रपति पर महाभियोग चलने के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व सूचना आवश्यक है? मतलब राष्ट्रपति को अगर हटाना है तो उनको कम से कम कितने दिन पहले उनको सूचना देना जरूरी है? तो ऑप्शन ए सात दिन पहले, ऑप्शन बी चौदह दिन पहले, ऑप्शन सी इक्कीस दिन पहले, ऑप्शन डी पैंतालीस दिन पहले। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन ऑप्शन बी चौदह दिन पहले इनको सूचना देना जरूरी है, जो कहाँ पर है? अनुच्छेद इकसठ के सेकंड में वर्णित है, ठीक है। अनुच्छेद इकसठ के सेकंड भाग में वर्णित किया गया है कि उनको कितने दिन पहले ये सूचना देना जरूरी है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कहला है भारत के राष्ट्रपति को कार्य अवधि समाप्त होने से पूर्व हटाया जा सकता है। देखो ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है लेकिन यहाँ पर भी आ चुका है। कह रहा है सत्ताधारी राजनीतिक दल द्वारा, मान लो जो केंद्र सरकार में उसके द्वारा, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री द्वारा, ऑप्शन सी महाभियोग द्वारा, या ऑप्शन डी न्यायालय न्यायालय में ट्रायल द्वारा। तो इसका हम लोगों ने पहले भी उल्लेख कर दिया है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, महाभियोग द्वारा। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए। यदि राष्ट्रपति रिटायर हो चुके हों या उनका देहांत हो चुका हो तो उनको वो जो रिक्त स्थान होता है वो उसको कम से कम कितने दिन पहले भर लेना चाहिए? तो नब्बे दिन में, बी ऑप्शन छः माह में, सी ऑप्शन नौ माह में या डी ऑप्शन एक वर्ष में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, कितने माह में? छः माह में। तो इसका सही जवाब होगा छः माह में राष्ट्रपति का जो पद है उसको भर लेना जरूरी है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और कोई उपराष्ट्रपति भी ना हो तब कौन सा कार्यवाहक राष्ट्रपति होगा? ऑप्शन ए राज्य का उपसभापति, ऑप्शन बी भारत का महान्यायवादी, ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष या ऑप्शन डी सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। इसमें देखो काफ़ी बच्चे इसमें दो ऑप्शन में कंफ्यूज हो रहे होंगे, या तो लोकसभा अध्यक्ष पे और वो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। तो आप लोग इसमें कंफ्यूज ना हो। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, भारत के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति पर राष्ट्रपति का कार्यभार संभालते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से भारतीय गणतंत्र का प्रमुख है? ठीक है, भारत का राष्ट्रपति, भारत का प्रधानमंत्री या मंत्रिमंडल, ऑप्शन डी राजनीतिक प्रमुख मंत्री मंत्रिपरिषद सहित। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत का राष्ट्रपति। जो गणराज्य होते हैं उनका जो प्रमुख होता है वो राष्ट्रपति होता है। ठीक है, अब लोग हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज हम लोग अपने सेशन के बिल्कुल अंतिम पड़ाव में पहुंच चुके हैं। देखो क्या राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं। ठीक है, राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं तो मुख्य न्यायाधीश की अनुशंसा पर, बी ऑप्शन लोकसभा की अनुशंसा पर, सी ऑप्शन केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर या डी ऑप्शन राज्यसभा की अनुशंसा पर। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर। अब हम लोग इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन थोड़ा नीचे देख लेते हैं। देखो कह रहा है अनुच्छेद पचासी के अनुसार राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं। अनुच्छेद पचासी के तहत राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं, किंतु यह शक्ति अनुच्छेद चवालीस के अधीन रहेगी, अर्थात केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर यह कर सकते हैं। तो अब यहाँ से दो क्वेश्चन मिल गए। एक तो अनु, अनुच्छेद चौहत्तर पता चल गया ना, तो क्या अनुच्छेद चौहत्तर में केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा, ठीक है, पर यह राष्ट्रपति भंग कर सकते हैं। किसको? को। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यह हमारे क्वेश्चन आज के सेशन का अंतिम क्वेश्चन है। कह रहा है भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुला सकता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन डी प्रधानमंत्री या ऑप्शन डी लोकसभा अध्यक्ष। तो इसका जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। अगर जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। यह सीरीज कंटिन्यू जारी रहेगी। तो आप लोगों को चैनल में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।